तो दोस्तों जब से YouTube पर YouTube shorts launch हुआ है तभी से ये चर्चा में है और हाल ही के दिनों में काफी कंट्रोवर्सी चल रही है YouTube के शॉर्ट्स पर। लोग कुछ कह रहे हैं कि YouTube shorts मत बनाना, अब इसमें कोई फायदा नहीं है क्योंकि YouTube shorts के अभी सारे थंबनेल भी गायब हो गए हैं, नोटिफिकेशन भेजना भी बंद कर दिया है और बहुत सारे लोग शॉर्ट्स अभी भी क्रिएट कर रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी शॉर्ट्स क्रिएट करें या आप शॉर्ट्स का एक नया चैनल क्रिएट करें या अभी भी आप पुराने चैनल पर शॉर्ट्स बना रहे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने सारे मैटर पर YouTube टीम से बात की और उनका जवाब भी मुझे मिल गया है। तो मैं कंप्लीट आपको बताने वाला हूं और ये बताऊंगा कि YouTube shorts में जो भी ये चेंजेस आ रहे हैं उसके बारे में YouTube का क्या कहना है। आपसे एक रिक्वेस्ट, 70% लोग हमारे वीडियोस को रेगुलर देखते हैं मगर यार सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज यार आप लोग भी सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे क्लिक कीजिए। YouTube से जुड़ी ऐसी ऑथेंटिक जानकारी आपको चैनल पर मिलती रहती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे YouTube Shorts के जो नोटिफिकेशन है ये क्यों नहीं जा रहे हैं। तो देखिए मैंने इसमें YouTube से चैट पे बात की थी YouTube Shorts के बारे में। YouTube का ये कहना है कि भैया नोटिफिकेशन ऐसा नहीं है कि हमने बंद कर दिए हैं, लेकिन उसको काफी ज्यादा हद तक पर्सनलाइज्ड कर दिया है। तो आप नोटिफिकेशन बहुत कम मात्रा में जा रहे हैं और इतनी कम मात्रा है वो जब आप देखोगे कि वो ना के बराबर है। यानी अगर आपका कोई पुराना चैनल है और वो पहले से ग्रो है, उस पर ऑलरेडी सब्सक्राइबर वगैरह है, जब आप YouTube shorts upload करते हो तो ब्राउज फीचर से ही व्यूज आते हैं, जो नोटिफिकेशन है वो काफी कम जाते हैं। ये बात बिल्कुल सच है। बात करें अर्निंग की तो देखिए YouTube shorts को हम मोनेटाइज तो करते हैं, लेकिन अगर कोई ब्राउज फीचर वगैरह से देखता है तो कभी-कभी उस पर ऐड आते हैं तो ही आपको रेवेन्यू मिलता है। और जो शॉर्ट्स की सेल पे जिसमें स्वाइप अप करके देखा जाता है वहां पे कोई भी रेवेन्यू हमको देखने को नहीं मिलता है। और अगर मैं बात करूं रेवेन्यू की तो देखिए मैंने बहुत सारे शॉर्ट्स अपने चैनल पे बनाए, तो कुछ शॉर्ट्स में तो मुझे रेवेन्यू मिला है और कुछ में तो मिला ही नहीं। लास्ट शॉर्ट्स जो मैंने बनाया था उस पर चौरानवे हजार के आसपास व्यूज आए थे, लेकिन एक भी पैसे का रेवेन्यू मुझे नहीं मिला। तब कि वो सारा का सारा जो उस पर व्यूज आया था उस पर ज्यादातर व्यूज ब्राउज फीचर से ही आया था। अब मैंने YouTube Shorts के बारे में जब YouTube से बात करी कि भाई आपने थंबनेल भी गायब कर दिए, तो आखिर एक्चुअल में ये हो क्या रहा है भाई? अब YouTube Shorts हमको बनाना है नहीं बनाना है, इससे कुछ फायदा है या नहीं है? तो देखिए YouTube team का मुझे जवाब यह है कि पहली बात तो YouTube Shorts जो है ना वो अभी उन्होंने लॉन्च किया ही नहीं है। YouTube Shorts आप देखेंगे तो बीटा में है अभी, यानी कि अभी YouTube Shorts को YouTube खुद अलग-अलग फेसेज में टेस्ट करके देख रहा है, वो टेस्टिंग चल रही है इसकी। तो ऐसे जैसे नोटिफिकेशन पहले जा रहे थे फिर पर्सनलाइज्ड किए, तो ऐसे ही उन्होंने थंबनेल ऐसे रिमूव कर दिए। और थंबनेल का रिमूव करने का जो सिस्टम था ना, लोग कह रहे थे ये कोई अपडेट तो नहीं है, ये कोई बग तो नहीं है। तो YouTube ना तो इसे कोई अपडेट बता रहा है ना ही कोई बग बता रहा है, बल्कि वो ये कह रहा है कि भैया हम तो रिकमेंड ही नहीं करते आपको कि YouTube Shorts पर आप कोई कस्टम थंबनेल लगाओ, क्योंकि अगर आप लगाते हो तो YouTube Shorts as a VOD यानी वीडियो की तरह देखा जाता है। इस तरह से अगर डेस्कटॉप पे आप देखोगे किसी के भी चैनल पर जो शॉर्ट्स बनाते हैं तो आपको थंबनेल नजर आएंगे, लेकिन मोबाइल पर हो सकता है कि आपको नजर नहीं आए, जैसे कि अभी नहीं आ रहे हैं। तो इस तरह से YouTube Shorts में काफी तरह की टेस्टिंग अभी चलेगी उसके बाद ये लॉन्च होगा। और YouTube ये भी कहता है कि आप हमें फीडबैक दे सकते हैं इसके बारे में, जो भी आप लोगों का फीडबैक हमारे पास आएगा उसके हिसाब से हम पूरी तरह इसमें जो भी चेंजेस करना है वो करेंगे और टेस्टिंग खत्म होने के बाद ही इसे लॉन्च करेंगे। अब बात करते हैं कि भाई YouTube Shorts हम बनाएं या नहीं बनाएं। तो सिंपल सी बात है यार, YouTube Shorts आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप नया चैनल भी बनाना चाहते हो तो भी बनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, मोबाइल पर थंबनेल शायद दिखाई ना दे, सिर्फ डेस्कटॉप पे दिखाई दे और नोटिफिकेशन भी ना जाए, शायद ब्राउज फीचर से व्यूज आए। लेकिन शॉर्ट्स की जो सेल्फ है उसमें आपका जो शॉर्ट्स है वो वायरल हो सकता है। और इसके लिए यहाँ पे 100 मिलियन डॉलर का फंड भी अभी उन्होंने बताया था YouTube ने कि एक 100 मिलियन डॉलर का फंड मिलने वाला है आपको। और इसमें क्या होगा कि ये जो फंड है ये उनको मिलेगा जिनके शॉर्ट्स वायरल हो जाएंगे। तो I think short से जुड़ी जितनी भी नई जानकारी थी वो मैंने आपको बता दी है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि यार आपको YouTube Shorts बनाना है या फिर नहीं बनाना। बाकी आप मुझे कमेंट में बताएं कि क्या आप YouTube Shorts बनाते हैं, आगे बनाना चाहते हैं या नहीं बनाना चाहते। जो भी फीडबैक है मुझे कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।